वर्तमान भारतीय समाज एवं प्रारंभिक शिक्षा पेपर वन का ये तीसरा पार्ट है। दूसरे दो पार्ट इसके अभी तक बनाए जा चुके हैं। अगर आप लोगों ने वो दो पार्ट नहीं देखे हैं तो आप लोग डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से दो पार्ट देख सकते हैं। कल के वीडियो में मैंने आपको बताया था कि शिक्षा के जो सामान्य उद्देश्य हैं, उनके विषय में हमने आपको डिटेल में बताया था कि शिक्षा के सामान्य उद्देश्य क्या-क्या होते हैं और उन उद्देश्यों की पूर्ति किस प्रकार की जाती है, उन उद्देश्यों का जो कारण है या उन उद्देश्यों की आवश्यकता है वो किस कारण से होती है, तो इन सभी पर कर, कल प्रकाश हमने डाला था। आज का जो टॉपिक है वो है शिक्षा के विशिष्ट उद्देश्य। विशिष्ट उद्देश्यों पर प्रकाश डालने से पहले आप लोगों के लिए एक सूचना है कि अगर आप लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और जो साथी पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं, हैंड रिटन नोट्स प्राप्त करना चाहते हैं, अभी आपके हैंड रिटन नोट्स तैयार हो रहे हैं, तो जो विद्यार्थी अगर प्राप्त करना चाहते हैं उसके लिए Manish Academy एप्लीकेशन को डाउनलोड पहले से करके रखें। आज का टॉपिक शुरू करते हैं। आज का टॉपिक है विशिष्ट उद्देश्य। विशिष्ट उद्देश्य क्या मतलब है? विशिष्ट उद्देश्यों को असामान्य उद्देश्यों की संज्ञा भी दी जाती है। इनका क्षेत्र तथा प्रकृति सीमित होती है। इनका जो क्षेत्र होता है बहुत लिमिटेड होता है। यही नहीं, इसका निर्माण भी किसी विशेष परिस्थिति तथा विशेष कारण को ही ध्यान में रखते हुए किया जाता है। इस दृष्टि से ये उद्देश्य लचीले, अनुकूल, योग्य तथा परिवर्तनशील होते हैं। अब सार्वभौमिक उद्देश्य की यदि हम लोग बात करते हैं तो सार्वभौमिक उद्देश्य क्या है? सार्वभौमिक उद्देश्य मानव जाति पर सामान्य रूप से लागू होते हैं। इन उद्देश्यों का तात्पर्य व्यक्ति में वांछनीय गुणों का विकास करना है, यानी कि व्यक्ति के जो ऐसे गुण हैं जिनको वो नहीं चाहता है, ऐसे गुणों का विकास करना है, मतलब जिनको आवश्यक है इन गुणों का विकास करना ही करना है। मानव के व्यक्तित्व का संगठन, उचित शारीरिक तथा मानसिक विकास, समाज की प्रगति, प्रेम तथा अहिंसा आदि शिक्षा के कुछ ऐसे सार्वभौमिक उद्देश्य हैं जो शिक्षा को सार्वभौमिक रूप प्रदान करते हैं। इसके बाद है वैयक्तिक उद्देश्य। वैयक्तिक उद्देश्य क्या है? शिक्षा का वैयक्तिक उद्देश्य एक प्राचीन उद्देश्य यानी कि बहुत पुराना उद्देश्य है। इस उद्देश्य के समर्थक समाज की अपेक्षा व्यक्ति को बड़ा मानते हैं, यानी कि समाज बाद में है, व्यक्ति पहले है। उनका विश्वास है कि व्यक्तियों के बिना समाज कोरी कल्पना है। यदि समाज में व्यक्ति नहीं है तो समाज का निर्माण नहीं हो सकता है। व्यक्तियों ने ही मिलकर अपने हितों की रक्षा के लिए समाज की रचना की है तथा समय समय पर संस्कृति, सभ्यता एवं विज्ञान के क्षेत्रों में भी अपना योगदान दिया है। प्राचीन काल में ग्रीस, भारत तथा अन्य पाश्चात्य देशों में भी शिक्षा के वैयक्तिक उद्देश्य को प्रमुख स्थान दिया जाता था।
अब देखो, वैयक्तिक उद्देश्यों में क्या क्या आता है? एक तो आता है आपका संकुचित अर्थ, दूसरा है आता है आपका व्यापक अर्थ। कल इन पर हमने प्रकाश डाला था। अब देख लेते हैं संकुचित अर्थ और व्यापक अर्थ में। देखो, शिक्षा के जो सामाजिक उद्देश्य हैं उनके विषय में चर्चा करते हैं। शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य व्यक्ति का सर्वांगीण विकास करना है। व्यक्ति का समाज से घनिष्ठ संबंध है, अतः व्यक्ति के साथ साथ अप्रत्यक्ष रूप से समाज का भी विकास होता है। समाज ही एक ऐसा समुदाय है जो व्यक्ति के लिए आवश्यक है, अतः समाज का विकास व्यक्ति के विकास का आधार है। मनुष्य समाज में जन्म लेता है, आरंभ में ही वह अपने माता-पिता, भाई-बहन, पड़ोस, देश तथा वातावरण से कुछ न कुछ जरूर सीखता है। समाज के अभाव में व्यक्ति का जीवन पार्श्विक ही रह जाता है, यानी कि पशुओं की तरह ही रह जाता है। अब देखो, समाज के कितने रूप माने जाते हैं? दो रूप माने जाते हैं। एक है आपका राष्ट्र समाजवाद, दूसरा है जनतंत्रात्मक समाजवाद। देखो, संकुचित अर्थ और व्यापक अर्थ में किस प्रकार विभाजित किया है? संकुचित अर्थ में है राष्ट्र समाजवाद और इसमें क्या है? जनतंत्रात्मक समाजवाद। इसके बाद नागरिकता और इसमें क्या आ जाएगा? सामाजिक कुशलता। अब इसको किस प्रकार विभाजित किया है? नागरिकता में आर्थिक, निषेधात्मक और विधायक, कुशलता, नैतिकता और कुशलता। अब देखिए, समाजवाद के उग्र रूप को सामाजिक उद्देश्य के संकुचित अर्थ पर बल दिया जाता है। इस रूप में राज्य एक आदर्श भौतिक सत्ता है जो व्यक्ति से कहीं ऊंचा और हर प्रकार से उत्कृष्ट है एवं उसकी सब आकांक्षाओं पर इच्छाओं से ऊपर है। इस दृष्टि से व्यक्ति का संपूर्ण जीवन राष्ट्र की भलाई के लिए है, ना कि राष्ट्र के लिए है। मतलब अपनी भलाई के लिए है, क्योंकि भाई ये इंडिविजुअल है, वैयक्तिक है, है ना। तो क्या होता है, इस दृष्टि से व्यक्ति का संपूर्ण जीवन राष्ट्र की भलाई के लिए है, ना कि राष्ट्र व्यक्ति के लिए है। अतः राष्ट्र का अधिकार है कि वह अपनी इच्छाओं, आवश्यकताओं तथा आदर्शों की पूर्ति के लिए व्यक्ति को जैसा चाहे शिक्षा के द्वारा बालकों को जिस सांचे में ढालना चाहे ढाले। संकुचित अर्थ में राष्ट्र स्वयं ही शिक्षा का एक सुनिश्चित प्रणाली बनाकर लागू करता है। इसके अनुसार मानव स्वतंत्रता का दमन करके मानवीय जीवन के प्रत्येक अंग का पूर्ण रूपेण समाजीकरण कर दिया जाता है। अतः शिक्षा के द्वारा प्रत्येक व्यक्ति में अपने राष्ट्र के प्रति अपार शक्ति की भावना का विकास किया जाना आवश्यक है। ये तो बात हो गई इसकी संकुचित अर्थ की। अब बात करते हैं इसके व्यापक अर्थ की। व्यापक व्यापक अर्थ में क्या है?
समाजवाद के उदार रूप में सामाजिक उद्देश्य के व्यापक अर्थ पर बल दिया जाता है। जनतंत्रात्मक समाजवाद में समाज के महत्व को तो स्वीकार किया जाता है, परंतु व्यक्ति समाज के सम्मुख नगण्य माना जाता है, मतलब शून्य माना जाता है। व्यापक अर्थ की बात कर रहे हैं। सामाजिक उद्देश्य के व्यापक अर्थ के अनुसार शिक्षा की व्यवस्था इस प्रकार से की गई है कि प्रत्येक व्यक्ति समाज की भावना से ओतप्रोत होकर सच्चा देशभक्त नागरिक बन जाए। मतलब ये उसका व्यापक अर्थ है कि हम बच्चों को क्यों पढ़ाना चाहते हैं। सच्ची नागरिकता के लिए अनेक बौद्धिक, सामाजिक तथा नैतिक गुणों की आवश्यकता होती है। इन सभी गुणों को बालकों की रुचियों, योग्यताओं और उनकी क्षमताओं के अनुसार विकसित करना आवश्यक है। बालक की शिक्षा ऐसी होनी चाहिए जिससे वह अपने स्वतंत्र व्यक्तित्व को विकसित करते हुए अपनी योग्यताओं और क्षमताओं के अनुसार स्वतंत्र नागरिक के रूप में राष्ट्र की सेवा कर सके। ये उसका व्यापक अर्थ है। अब देखो, व्यापक अर्थ के क्षेत्र में देख लेते हैं। वह ऐसे कार्य करे जिससे सबका भला हो। प्रत्येक व्यक्ति एक दूसरे के विकास में बाधक सिद्ध न होकर मेल जोल के साथ रहते हुए कंधे से कंधा मिलाकर चलता है, जिससे समाज दिन प्रतिदिन उन्नति के शिखर पर चढ़ता रहे। प्रत्येक व्यक्ति की स्वतंत्रता, सबके समान अधिकार, वैयक्तिक और सामाजिक जीवन के विश्वास आदर्शों को प्राप्त करने के लिए शिक्षा के निम्नलिखित उद्देश्यों को निर्माण किया जाता है। जैसे बालकों की रुचियों का विकास करना, कि बालक की जो रुचियाँ हैं उनको डेवलप करना, अच्छी आदतों को विकसित करना, सामाजिक दृष्टिकोण को विकसित करना, प्रेम, सद्भावना, सहयोग, सहनशीलता इत्यादि गुणों को विकसित करना, व्यावसायिक तथा उदार शिक्षा प्रदान करना। अब देखो, वर्तमान भारत में शिक्षा के उद्देश्यों को प्रभावित करने वाले कारक। अब शिक्षा अगर दी जा रही है, कोई काम अगर हो रहा है, तो उसमें कई ऐसे चीज़ें हैं जो उसको डिस्टर्ब भी करेंगी, बाधा भी उसमें उत्पन्न होगी। देखो, भारत भारत जो है अपना वो प्रजातंत्रात्मक देश है। प्रजातंत्र में व्यक्ति स्वयं साध्य है और इसलिए शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य उसकी अपनी शक्तियों को पूर्ण विकास करने के लिए अधिक से अधिक अवसर प्रदान करना है। किसी भी देश की शिक्षा के उद्देश्यों को निर्धारण करते समय उसकी वर्तमान परिस्थितियों को ध्यान में रखना आवश्यक है। अन्य कार्यों के समान ही शिक्षा भी एक प्रक्रिया है, अतः इसके भी कुछ निश्चित उद्देश्य अवश्य होने चाहिए। ये उद्देश्य देश, काल एवं परिस्थिति के अनुसार परिवर्तित होते रहते हैं। इनका निर्धारण समय विशेष की आवश्यकता और शिक्षा की उपयोगिता के आधार पर होता है।
अब देखो भारत में जो शिक्षा के उद्देश्य हैं उनको प्रभावित करने वाले कारक क्या हैं, जैसे दर्शन। दर्शन में क्या आता है? शिक्षा के उद्देश्यों पर दर्शन का अधिक प्रभाव पड़ता है। प्रकृतिवादियों के अनुसार आत्मव्यक्ति, व्यक्तित्व का विकास, संबंध क्रियाओं का निर्माण, प्रवृत्ति का शोधन, मार्गांतीकरण और समन्वय तथा प्रजाति प्रगति की प्राप्ति के शिक्षा के उद्देश्य थे। परंतु आदर्शवाद के अनुसार आत्मानुभूति, चरित्र निर्माण और जो आध्यात्मिक व्यक्तित्व का विकास, ये शिक्षा के उद्देश्य थे। जीवन दर्शन की अगर हम लोग बात करते हैं तो जीवन दर्शन के विषय में क्या बताया गया है? समाज में रहने वाले व्यक्तियों के जीवन जीने का ढंग भी शिक्षा के उद्देश्यों पर प्रभाव पड़ता है। गांधी जी के जीवन दर्शन का शिक्षा के उद्देश्यों पर प्रभाव स्पष्ट है। अगला है राजनैतिक विचारधारा। शासन करने वाली सरकार ही शिक्षा की व्यवस्था का कार्यभार संभालती है। इस समय वर्तमान में किसकी सरकार है और शिक्षा की व्यवस्था कि, किसकी है? लोग धरना प्रदर्शन करते हैं, नौकरियाँ भी सरकार से ही मांगते हैं, क्योंकि व्यवस्था सरकार की है। अतः वह अपने अनुरूप ही शिक्षा के ढांचे का गठन करती है। इस प्रकार शिक्षा के उद्देश्यों पर तत्कालीन सरकार का प्रभाव पड़ता है। ये क्या लिखा है? राजनैतिक विचारधारा, जिसकी सरकार है उसी का प्रभाव पड़ेगा। सामाजिक विचारधारा क्या है? समाज की दशाओं का शिक्षा के उद्देश्यों पर पर्याप्त प्रभाव पड़ता है। भारतीय शिक्षा का उद्देश्य केवल समाज को शिक्षित करना तथा उसके जीवन यापन के साधना जुटाना मात्र है। आर्थिक दशाएँ क्या हैं? किसी देश की आर्थिक स्तर वहाँ की शिक्षा के उद्देश्यों को प्रभावित करता है। भारत जैसे देश में आर्थिक साधनों की कमी के कारण शिक्षा के ऊँचे उद्देश्यों को निर्धारित करके भी उचित साधनों के अभाव में नहीं प्राप्त किया जा सकता, क्योंकि यहाँ की जनसंख्या बहुत ज़्यादा है। फलस्वरूप योजना केवल योजना के रूप में ही रह जाएगी, व्यवहारिक रूप में नहीं अपनाई जा सकती। ये आर्थिक दशाओं की स्थिति को बता रहा है। अगला है तकनीकी उन्नति। शिक्षा के उद्देश्यों पर उस देश की तकनीकी उन्नति की अमिट छाप पड़ती है। यदि देश विकसित है तो उनकी शिक्षा में और अधिक तकनीक को बढ़ावा देना है और नवीन खोजों को प्रोत्साहन देना उसका प्रमुख उद्देश्य होगा। इसके विपरीत जो देश पिछड़े हैं वहाँ की शिक्षा का उद्देश्य दूसरे देशों की नकल करने के अलावा कुछ भी नहीं रह गया है। अब देखो प्राकृतिक दशाएँ क्या हैं, इस पर भी एक पॉइंट ये है, पढ़ लेते हैं। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे शिक्षा के प्रकार क्या क्या हैं। देखो भाई, शिक्षा के उद्देश्यों को देश का प्रकृति, जो प्राकृतिक वातावरण है और प्राकृतिक संपदा है, ये इससे भी प्रभावित होता है। वहाँ के वातावरण से समायोजन करके तथा देश के प्राकृतिक तत्वों के विषय में जानकारी देना वहाँ की शिक्षा का कार्य है। इन कारकों के अतिरिक्त धार्मिक संस्कृति, सभ्यता और अन्य देशों के लाभदायक अनुभवों का भी शिक्षा के उद्देश्यों पर प्रभाव पड़ता है। ये तो शिक्षा के उद्देश्य रहे। अब हम पढ़ेंगे शिक्षा के प्रकार। एक है आपकी अनौपचारिक शिक्षा, दूसरी है औपचारिक शिक्षा और तीसरी है आपकी दूरस्थ शिक्षा। तीनों पर प्रकाश डालते हैं। देखो, पहले तो देखते हैं औपचारिक शिक्षा क्या है। नहीं, पहले है आपकी अनौपचारिक शिक्षा। अनौपचारिक शिक्षा व्यवहारिक होती है। यह शिक्षा बिना किसी नियम अथवा बिना किसी विधि के प्राप्त होती है। बालक जन्म काल से ही इस शिक्षा को जीवन की विभिन्न परिस्थितियों में प्राप्त करता है। जैसे बच्चा पैदा होता है, यहाँ क्या लिखा है, बच्चा जन्म लेने के पश्चात माता की गोद का अनुभव, लोगों से बातचीत करने का अनुभव, बड़ा होने पर खेल के मैदान का अनुभव और इस प्रकार लोगों के साथ व्यवहार करने आदि परिस्थितियों में अनेक अनुभव प्राप्त करता है। उन्हें अनुभवों से जो प्राप्त होती है शिक्षा, ये कैसी शिक्षा होती है? अनौपचारिक शिक्षा होती है। यानी कि जो आपको घर में दी जाती है, ना आपका कोई टाइम टेबल है, ना आपका कोई पीरियड का टाइम है, ना कोई गुरुजी निश्चित हैं, कहीं से भी मिल जाए किसी भी प्रकार से, तो वो आपकी अनौपचारिक शिक्षा के अंतर्गत आती है। इसका उद्देश्य क्या होता है? बालक को स्वतंत्र रूप से सीखने का अवसर प्रदान करना, स्वावलंबन की भावना विकसित करना, समूह में कार्य करने की भावना विकसित करना, भावी जीवन की उन्नति तथा समृद्धि हेतु तैयार करना, शैक्षिक स्तर के उन्नयन हेतु शिक्षा के सार्वजनिकरण का विस्तार करना और सभी को साक्षर करना। ये क्या है? ये शिक्षा, ये अनौपचारिक शिक्षा का उद्देश्य है। अब इसके बाद देखो फॉर्मल एजुकेशन क्या होती है, यानी कि औपचारिक शिक्षा। देखो औपचारिक शिक्षा संविधिक या फिर नियमित शिक्षा उसे कहते हैं जो कुछ निश्चित नियम के अनुसार क्रियाशील होती है। उसकी एक निश्चित योजना बनी होती है। स्कूल में शिक्षार्थी को यह शिक्षा निश्चित समय पर विशेष विधियों के द्वारा ही दी जाती है। इसके लिए विशेष शिक्षा संस्थाएँ होती हैं, जैसे प्राथमिक शिक्षा के लिए प्राथमिक स्कूल, माध्यमिक शिक्षा के लिए माध्यमिक स्कूल और उच्च शिक्षा प्रदान करने के लिए उच्च स्तरीय विद्यालय और विश्वविद्यालय होते हैं। इनमें विभिन्न कक्षाएँ होती हैं और हर कक्षा का एक निश्चित पाठ्यक्रम होता है।
इसी से पाठ्य वस्तु का निर्धारण किया जाता है। विद्यार्थी विद्यालय में आते हैं, अध्यापक उपर्युक्त विधियों से शिक्षा प्रदान करते हैं और वर्षांत यानी कि वर्ष के अंत में बालक की परीक्षा होती है। जो जितना अधिक ज्ञान अर्जित करता है उसी आधार पर उसको सफलता और असफलता प्राप्त होती है। नियमित शिक्षा साधनों में विद्यालय, चर्च, पुस्तकालय, अजायब घर, चित्र भवन, पुस्तकें आदि ये क्या है, सब आपके औपचारिक शिक्षा है। आपका स्कूल है ना, ये औपचारिक शिक्षा है। जहाँ एक टाइम लिमिट के अंतर्गत एक फिक्स टाइम बाउंडेशन में शिक्षा दी जाती है तो आप समझ जाएँ औपचारिक है। देखो अनौपचारिक साधनों का अर्थ क्या है। औपचारिक शिक्षा के औपचारिक साधनों के अंतर्गत वे संस्थाएँ आती हैं जिनके द्वारा किसी पूर्ण निश्चित योजना के अनुसार बालक को नियंत्रित वातावरण में रखते हुए शिक्षा के संकुचित अथवा निश्चित उद्देश्यों को प्राप्त किया जाता है। शिक्षा के औपचारिक साधनों का संपूर्ण वातावरण निश्चित होता है और इनके कार्य करने का स्थान और समय भी निश्चित होता है। इनकी देखभाल प्रशिक्षित व्यक्ति करते हैं जो प्रशिक्षित होते हैं। औपचारिक साधनों के गुण क्या हैं? औपचारिक साधनों द्वारा संस्कृति का संरक्षण, सुधार तथा हस्तांतरण होता है। इस प्रकार इन साधनों का सबसे बड़ा गुण यह है कि इनके द्वारा मानव समाज के उन अनुभवों तथा गुणों को निश्चित समय में प्राप्त किया जा सकता है जो अन्य साधनों के द्वारा असंभव होता है। ये इसके गुण हैं। अब देखो औपचारिक साधनों में दोष क्या होते हैं। देखिए जॉन डीवी ने औपचारिक शिक्षा के दोषों पर प्रकाश डालते हुए कहा है कि औपचारिक शिक्षा बड़ी सरलता से तुच्छ, निर्जीव और अस्पष्ट किताबी बन जाती है। कम विकसित समाजों में जो संचित ज्ञान होता है उसे कार्य बदलना, उसे कार्य में बदला जा सकता है, पर उन्नत संस्कृति में जो बातें सीखी जाती हैं वो प्रतीकों के रूप में होती हैं, उनको कार्यों में परिणत नहीं किया जा सकता है। इस बात का सदैव डर रहता है कि औपचारिक शिक्षा जीवन के अनुभव से कोई संबंध न होकर केवल स्कूलों में विषय सामग्री न बन जाए। इनका मतलब यह है कि औपचारिक जो शिक्षा है वो केवल किताबी ज्ञान देती है। क्या देती है? किताबी ज्ञान देती है। जो जीवन का वास्तविक अर्थ है वो औपचारिक शिक्षा नहीं देती है। औपचारिक और अनौपचारिक में अंतर लिखने को आता है, बहुत ध्यान से लिखेंगे। औपचारिक शिक्षा का उद्देश्य सामान्य तथा आदर्शात्मक होता है, जबकि अनौपचारिक शिक्षा का उद्देश्य क्या होता है? विशिष्ट, वास्तविक और समयानुसार होता है, है ना। औपचारिक शिक्षा सामाजिक जीवन की आकांक्षाओं, मान्यताओं, आदर्शों और आवश्यकताओं का प्रतीक प्रतीक है, जबकि अनौपचारिक शिक्षा का उद्देश्य व्यक्ति निहित आवश्यकताओं तथा समस्याओं की जानकारी, उनका समाधान है। औपचारिक शिक्षा का विषय क्षेत्र व्यापक है, यह निश्चित तथा क्रमिक है, जबकि अनौपचारिक शिक्षा का जो क्षेत्र है वो कैसा है? वो सीमित है।
अनौपचारिक शिक्षा वर्तमान, अतीत और भावी जीवन की तैयारी है, जबकि अनौपचारिक शिक्षा वर्तमान पर बल देती है। औपचारिक शिक्षा का पाठ्यक्रम व्यापक, बहुउद्देशीय एवं जीवन से संबंध है, जबकि अनौपचारिक शिक्षा के पाठ्यक्रम का उद्देश्य सीमित और सामाजिक वातावरण के लिए है। तो इस प्रकार दोनों शिक्षा से क्या स्पष्ट होता है कि एक दूसरे से कुछ भिन्न होते हुए भी अत्यधिक निकट हैं, एक के बिना दूसरे की सफलता की संभावना नहीं है। और दूसरे शब्दों में कहा भी जा सकता है कि औपचारिक शिक्षा एक अनौपचारिक शिक्षा एक दूसरे के पूरक हैं। अब बात करते हैं हम लोग दूरस्थ शिक्षा की, डिस्टेंस लर्निंग की। आज का युग जो है वो भौतिक उन्नति, उच्च लोकतंत्र तथा मानवतावाद का युग है। मानव शिक्षा के माध्यम से नित नए आयाम स्थापित कर रहा है, किंतु समय के साथ साथ औपचारिक तथा सैद्धांतिक शिक्षा वर्तमान की सभी आवश्यकताओं को पूर्ण करने में असफल रही है, क्योंकि यह शिक्षा को सर्वसुलभ तथा सर्व उपयोगी दोनों रूप में असमर्थ है। अतः शिक्षा की सीमा का विस्तार करने के लिए अनेक साधनों को जो उपयोग में है वो लाए जा रहे हैं। उन्हीं में से दूरस्थ शिक्षा का भी एक महत्वपूर्ण साधन सिद्ध हो रहा है। देखो दूरस्थ शिक्षा का अर्थ क्या है। दूरस्थ शिक्षा एक बहुआयामी शिक्षा व्यवस्था है। इसको अनेक नामों से जानते हैं। मुक्त अधिगम तथा शिक्षा, ओपन लर्निंग और एजुकेशन, पत्राचार, बाहरी अध्ययन, गृह अध्ययन, परिसर से बाहर अध्ययन, मतलब ऑफ कैंपस स्टडी, इस प्रकार के जो नाम हैं वो दिए जाते हैं। क्या हैं? दूरस्थ शिक्षा को। जैसे कई लोग देखा होगा आपने, पत्राचार मतलब पत्र के माध्यम से उनका पेपर आता है, लिखकर भेज देते हैं, उनकी भी डिग्री होती है। दूरस्थ शिक्षा अधिगम और इसका स्वरूप क्या है? देखो, सामान्यतः दूरस्थ शिक्षा एवं मुक्त अधिगम, मुक्त शिक्षा अथवा पत्राचार शिक्षा ना तो एक दूसरे के पर्यायवाची हैं, ना ही प्रत्यक्ष रूप से अधिगम के दूसरे के अधिगम हैं। वस्तुतः दूरस्थ शिक्षा अनेक प्रारूप प्रारूपों से अन्य से समानता रखती है। दूरस्थ शिक्षा के निम्न घटक हैं। एक तो है मुक्त अधिगम, मुक्त शिक्षा और पत्राचार शिक्षा। मुक्त अधिगम क्या है समझ लो। मुक्त रूप से मुक्त अधिगम दूरस्थ शिक्षा से सामा जो साम्यता अवश्य अवश्य रखता है, किंतु उसका पृथक अस्तित्व है। सामान्य शब्दों में मुक्त अधिगम मानव मस्तिष्क की एक अवस्था है। मुक्त शिक्षा अधिगम पाठ्यक्रम और अधिगम आव्यूह के चयन में नियंत्रण में जहां संभव हो सके छात्रों को स्वतंत्रता प्रदान करता है। यह है ओपन लर्निंग। मुक्त शिक्षा क्या है? Open education. सामान्य रूप से मुक्त शिक्षा मुक्त मुक्ता के संप्रदाय पर आधारित है। इसका अर्थ होता है कि मुक्त शिक्षा की एक ऐसी व्यवस्था जो परंपरागत मान्यताओं के माध्यम से संचालित नहीं होती है, मतलब जैसी पढ़ाई आप करते हैं उस प्रकार की पढ़ाई नहीं होती है, है ना। ये संस्थाएं मुक्त शिक्षा की संस्थाएं भी होती हैं अथवा नहीं भी, कुछ सीमा तक तो हो भी सकती हैं और कुछ नहीं भी हो सकती हैं। पत्राचार क्या है?
पत्राचार शिक्षा की एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें मुद्रित शिक्षा सामग्री को डाक के माध्यम से विद्यार्थियों को प्रेषित की जाती है और अनुसरणीय शिक्षणात्मक संप्रेषण को भी डाक द्वारा प्रभावी बनाने का प्रयास किया जाता है। इस प्रकार के पाठ्यक्रम में प्रवेश तथा परीक्षा की प्रक्रिया परंपरागत शिक्षा के अनुरूप ही होती है, अर्थात परंपरागत रूप से सर्वप्रथम विद्यार्थी की प्रवेश परीक्षा ली जाती है और उसे सफल होने के उपरांत ही पाठ्यक्रम में प्रवेश दिया जाता है। जब विद्यार्थी का प्रवेश हो जाता है तो अध्ययन सामग्री जो है वो डाक के द्वारा प्रेषित कर दी जाती है। अध्ययन अवधि की समाप्ति पर परंपरागत रूप से परीक्षा देनी होती है। आपके पास स्टडी मटेरियल आपके घर पहुंच जाएगा, आपके पास जब टाइम होगा पेपर आ जाएगा, आप लिखकर भेज दीजिए। दूरस्थ शिक्षा की आवश्यकताएं क्या हैं? इसके दूरस्थ शिक्षा के सफल संचालन हेतु निम्न तत्वों का सहारा लेना पड़ता है, जैसे मुद्रित सामग्री। यह माध्यम दूरस्थ शिक्षा का ही नहीं बल्कि परंपरागत शिक्षा पद्धति का भी महत्वपूर्ण तत्व है। जो प्रिंटेड मटेरियल होता है वो देना पड़ेगा। सर्वदृश्य सामग्री, ऑडियो वीडियो मटेरियल, अध्ययन समूह, ग्रुप स्टडी, रेडियो एवं दूरदर्शन, यह भी माध्यम है उसका। कंप्यूटर आधारित शिक्षण अधिगम यानी कि कंप्यूटर एडेड टीचिंग लर्निंग, यह भी आता है आपका फुल फॉर्म के रूप में आएगा, है ना, ये भी पूछा जाता है आपसे। अब यह है दूरस्थ शिक्षा की आवश्यकता और उसका महत्व क्या है। दूरस्थ शिक्षा की आवश्यकता और उसका महत्व क्या है, इस पर हम लोग प्रकाश कर डालेंगे। यहाँ से जो क्लास होगी वो चौथे पार्ट में आपको मिलेगी। फिलहाल आज के पार्ट में बस इतना ही। अगर आपको क्लास अच्छी लगी है तो क्लास को लाइक कीजिएगा और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को लाइक करने के साथ साथ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.